तो नल एंड वॉइड Pointers के बारे में हमने यहाँ पर पढ़ लिया था पिछले ट्यूटोरियल के अंदर। और नल पॉइंटर किस लिए यूज़ किया जाता है और वॉइड पॉइंटर को हम क्यों यूज़ करते हैं, कब यूज़ करते हैं, वो सभी हमने पिछली वीडियो के अंदर देख लिया था। तो आज की ये जो वीडियो होने वाली है, ये एक और दो पॉइंटर टाइप के बारे में होने वाली है, वो है dangling पॉइंटर और Wild Pointer. ओके, तो गाइस बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। तो welcome back guys आप सभी लोगों का एक और ब्रांड न्यू वीडियो अंदर। और आज की इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं dangling pointer and wild pointer. तो फाइल मैंने यहाँ पर बना कर रख ली है और यहाँ पर मैं लिखूंगा मेन फंक्शन अपना। मेन फंक्शन लिखने के बाद आज मैं आपको बताऊंगा कि dangling पॉइंटर और Wild Pointer क्या होते हैं, क्यों होते हैं और किस लिए होते हैं। ठीक है, वैसे आप dangling Pointers और Wild Pointers का यूज नहीं करोगे। ये जो दो पॉइंटर हैं ये वे पॉइंटर है जो अपने आप बनते हैं, अपने आप बनते हैं और ये पॉइंटर्स नहीं बनने चाहिए आपके programme के अंदर। अब यहाँ पर हम लिखते हैं dangling, है ना, dangling. Dangling से आपको क्या याद आ रहा है? Dangling से डैंग मतलब हैंग, है ना, हैंग। अब ये हैंग वो हैंग नहीं है जो कंप्यूटर हैंग हो जाता है, ठीक है, ये हैंग है लटकने वाला हैंग। तो डैंग मतलब dangling पॉइंटर मतलब जो पॉइंटर लटक गया हो, लटक गया हो मतलब वो बीच में रह गया हो, वो किसी भी चीज़ को पॉइंट नहीं कर पा रहा हो। तो dangling पॉइंटर बनने के क्या-क्या तरीके हो सकते हैं यहाँ पर? मान लो आप, आपने एक पॉइंटर बनाया है यहाँ पर, किसी भी टाइप का, मान लो एक पीटीआर पॉइंटर बनाया है और उसके अंदर आपने किसी चीज़ का एड्रेस सेव करवा रखा था, किसी भी चीज़ का आपने एड्रेस सेव करवा रखा था और बाद में आपने क्या किया, उस जो एड्रेस है वो जो एड्रेस उसको वहाँ पे आपने free कर दिया। ठीक है, free फंक्शन का यूज़ करके आपने उस एड्रेस को क्या किया, free कर दिया मेमोरी से। अब जो ये पॉइंटर बच गया, ये dangling पॉइंटर बच गया। ये पॉइंटर अभी भी उस एड्रेस को, free वाली एड्रेस को पॉइंट कर रहा है और वो एड्रेस आपने free कर दिया है। ठीक है, अब वो इस programme का नहीं रहा और जो पॉइंटर है वो अभी भी उसको पॉइंट करने में लगा हुआ है। आपने free तो कर दिया लेकिन जो पॉइंटर है वो बीच में लटक गया। इस पोजीशन में आपको क्या करना चाहिए, इस पोजीशन में आपको free करने के बाद पॉइंटर को नल करना चाहिए। तो इससे आप dangling पॉइंटर से बच सकते हो इस तरीके से। ठीक है, तो जब भी आपको dangling पॉइंटर से बचना हो तो उसकी वैल्यू जो है नल कर दो। तो यही है आपका dangling पॉइंटर। जो पॉइंटर को आप डी रेफरेंस नहीं कर सकते हो, जो पॉइंटर एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को रेफर नहीं कर रहा हो, पॉइंट नहीं कर रहा हो, तो वो है आपका dangling पॉइंटर। एक तो इस तरीके से आपका हो सकता है dangling पॉइंटर, और हो सकता है आपका जैसे कि आपने कोई एक फंक्शन के अंदर, कोई आपका एक फंक्शन है, ठीक है, फन नाम से, और उसके अंदर एक आपने लोकल वेरिएबल बनाया ए, ठीक है, और जिसकी वैल्यू आपने कुछ भी दे दी 99 मान लो, और उसको आपने रिटर्न क्या किया, रिटर्न कर दिया आपने यहाँ पर return address of a, address of a return कर दिया। तो जब ये फंक्शन रिटर्न हो जाएगा ना, तो ये जो वेरिएबल ये खुद डिलीट हो जाएगा, ये खत्म हो जाएगा। मैंने आपको बता रखा है कि फंक्शन कैसे काम करते हैं। पहले एक फंक्शन कॉल होगा, उसके वेरिएबल्स वगैरह बनेंगे, फिर वो जो फंक्शन को कॉल कर रहा है वो उसके ऊपर कॉल होगा। जब वो फंक्शन रिटर्न हो जाएगा तो ये फंक्शन बिल्कुल मिट जाएगा और इसके जितने वेरिएबल्स वगैरह बने थे वे सब डिलीट हो जाएंगे। तो वहाँ पे एक एड्रेस ऐसा रिटर्न होगा जो किसी को भी पॉइंट नहीं कर रहा होगा, और वो जो पॉइंटर जिसमें आपने उस एड्रेस को सेव करवाया होगा वो जो पॉइंटर बनेगा वो बनेगा एक dangling पॉइंटर। क्या बनेगा वो? एक Dangling pointer बनेगा, ठीक है। तो एक हो गया यहाँ पे डी एलोकेशन ऑफ मेमोरी, ठीक है। जब आप किसी भी मेमोरी को free करते हो, डी एलोकेट करते हो, तब आपका dangling pointer बनता है। और जब आपका जो लोकल वेरिएबल है वो रिटर्न करवाते हो आप किसी पॉइंटर के अंदर, तो आपका dangling pointer बनता है। और जब वेरिएबल जो है वो आउट ऑफ स्कोप हो जाए तब आपका dangling pointer बनता है, ठीक है। वेरिएबल आउट ऑफ स्कोप का मतलब है, स्कोप मैंने आपको बता रखा है ब्लॉक ऑफ code, ठीक है, ब्लॉक ऑफ code है, इसके अंदर आपने एक वेरिएबल बनाया ए और ऊपर आपने एक पॉइंटर बना रखा था, मान लो इंट और स्टार आपने एक पॉइंटर बना रखा था पीटीआर, ठीक है। और यहाँ पे आपने क्या किया, एक मिनट कलर चेंज कर लेते हैं इसका। यहाँ पे आपने क्या किया, पीटीआर में आपने एड्रेस ऑफ ए डाल दिया और जैसे ही ये ब्लॉक खत्म हुआ ये पीटीआर जो है dangling बन गया, क्योंकि ये जैसे ही ब्लॉक खत्म होगा तो इसके जितने भी लोकल वेरिएबल्स हैं वे मिट जाएंगे, हट जाएंगे, खत्म हो जाएंगे जड़ से। तो इसलिए ये जो पॉइंटर है dangling pointer बन जाएगा। तो dangling pointer कोई इंपॉर्टेंट और वैसी चीज नहीं है कि भाई इसको हमें यूज करना, नहीं नहीं, dangling pointer एक तरीके से आप कह सकते हो एक टाइप के पॉइंटर हैं जो नहीं बनने चाहिए, जिनको आपको बनने से रोकना है, वो है dangling pointers, ठीक है। तो ऐसे ही कुछ wild pointers भी होते हैं। आप बात कर लेते हैं wild pointers के बारे में, लेकिन wild pointers के बारे में बात करने से पहले मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं कि dangling pointer आप कैसे बना सकते हो, ठीक है। बनाने का मतलब है कैसे आप बनाओगे dangling pointer। देखो मैं अब अभी आपको ना एक एग्जांपल दे देता हूँ। यहाँ पर मान लो एक इंटीजर है, इंटीजर ए, एक, एक इंटीजर है, और अभी मैं क्या करता हूँ, इंट स्टार पीटीआर, एक मैंने एक वेरिएबल बनाया इंट स्टार पीटीआर, कुछ ही मान लो आप, आप किसी भी नाम से बना सकते हो इसको। और इसके अंदर मैंने क्या किया, एक इंट स्टार की मैं एक, अ, मेमोरी ले लेता हूँ, ठीक है। मैलोक फंक्शन का यूज़ करके, मैलोक फंक्शन का यूज़ करके मैं क्या करता हूँ, मेमोरी ले लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं मैलोक का यूज़ करूँगा, लेकिन उससे पहले मैं क्या करूँगा, हैश टैग इंक्लूड करूँगा S T D lib, S T D L I B H, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर हमारे मैलोक वगैरह फंक्शन सारे एग्जिस्ट करते हैं। इसके अंदर मैं साइज ऑफ इंट दे दूंगा, साइज ऑफ इंट मतलब कि एक इंट के साइज का हमें पॉइंटर लौटा दो। ये आगे हमने ये टाइप कास्टिंग लगाई है क्योंकि मैलोक जो है, जितने भी हमारी मेमोरी एलोकेशन के फंक्शंस होते हैं, ये हमें वॉइड Pointers देते हैं। क्या देते हैं, ये हमें वॉइड Pointers देते हैं और उनको हमें टाइप कास्ट करना होता है। तो उसके बाद ये इसमें आ जाएगा। तो ये जो पॉइंटर है, ठीक है, ये जो पॉइंटर है ये अभी एक मेमोरी को लोकेट कर रहा है, ये अभी एक मेमोरी को पॉइंट कर रहा है, ठीक है, ये अभी मेमोरी को पॉइंट कर रहा है। और जैसे ही मैं अगर यहाँ पे free फंक्शन को कॉल करूँ, free, ठीक है, यहाँ पे मैं पॉइंटर दे देता हूँ। जैसे ही मैंने इसको पॉइंटर दिया तो यहाँ पर ये क्या करेगा, एक सेकंड, ये गड़बड़ इसीलिए हो रही है, यहाँ पे मैंने सेमी कॉलन नहीं लगाए थे, ठीक है। देखो अभी मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे अगर मैं लिखता हूँ पी टी आर, देखो जैसे मैंने यहाँ पर पी टी आर लिखा तो ये जो पी टी आर है, ये जो मेमोरी मिली थी ना हमको यहाँ पर, ये free हो जाएगी। हमारा programme इस मेमोरी को यूज कर रहा था, जैसे ही मैं free फंक्शन का यूज करूंगा, ये जो मेमोरी हमें मिली थी इस मेमोरी को हमारा जो programme है वो छोड़ देगा। फिर ये जो मेमोरी है free हो जाएगी और कोई भी और programme या फिर हमारा programme दोबारा से इसको एलोकेट कर सकता है अगर हम करवाना चाहें तो, ठीक है। तो ये free हो गया। अब ये जब मेमोरी free हो चुकी है तो ये जो पॉइंटर है ये dangling पॉइंटर बन चुका है। अब ये जो पॉइंटर है dangling पॉइंटर, ये बीच में लटक गया है, इसकी कोई वैल्यू नहीं है, अब ये किसी भी चीज़ को पॉइंट नहीं कर रहा है। तो उसको रोकने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, P T R equal to null आपको लगाना पड़ेगा। अब ये जो पॉइंटर है ना, ये dangling पॉइंटर नहीं है, अब ये नल पॉइंटर बन चुका है, ठीक है। तो नल पॉइंटर का मैंने आपको बता रखा है कि कैसे क्या यूज़ होता है। तो dangling पॉइंटर से बचने के लिए आपको नल पॉइंटर का यूज़ करना पड़ता है। तो ये एक, ये तो हो गया डी एलोकेशन का। अब मान लो मैंने आपको एक फंक्शन का ही बताया था ना, तो एक काम करते हैं, यहाँ पे एक इंट स्टार का एक फंक्शन बनाते हैं एफ यू एन के नाम से, और इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, एक सिंपल सा एक इंटीजर बनाता हूँ ए, जिसकी वैल्यू मैं दे देता हूँ 99, ओके। और उसके बाद मैं रिटर्न करवा देता हूँ return address of A, return address of A, ठीक है। अब मैं एक काम करता हूँ, इसको मैं करता हूँ यहाँ पे कमेंट आउट, और इसकी भी अभी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं इसको मिटाई देता हूँ यहाँ पर, इसकी अभी कोई ज़रूरत है ही नहीं। तो अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक जो अपना ये पॉइंटर था इंट स्टार पी टी आर बनाता हूँ यहाँ पे, चलो पी टी आर टू बनाता हूँ, P T R two equal to ये फंक्शन रख देता हूँ, जो हमारा फंक्शन है ये फंक्शन हमारा यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। ये फंक्शन मैंने यहाँ पे कॉल कर दिया है, यहाँ पे हम सेमी कॉलन लगा देंगे। अब ये जो पी टी आर है ये एक dangling पॉइंटर बन गया। क्या बन गया, ये एक dangling पॉइंटर बन चुका है। कैसे, कैसे बनाए dangling पॉइंटर, जब मैंने इस फंक्शन को कॉल किया और इस फंक्शन ने क्या किया, इस फंक्शन, इस फंक्शन ने अपने लोकल वेरिएबल का एड्रेस रिटर्न कर दिया। और जब इसने लोकल वेरिएबल का एड्रेस रिटर्न करा और जैसे ये फंक्शन रिटर्न हुआ तो ये फंक्शन बंद हो गया, और बंद हो गया तो जितने भी लोकल वेरिएबल थे वे सारे फिनिश हो जाते हैं, डिलीट हो जाते हैं, free हो जाते हैं ऑटोमेटिकली, ठीक है। तो यहाँ पर जो एड्रेस रिटर्न हुआ वो एक गलत एड्रेस रिटर्न होगा, और जिसकी वजह से ये जो पॉइंटर है ये dangling पॉइंटर बन जाएगा। तो ये काम आपको नहीं करना है, लोकल वेरिएबल्स के एड्रेस को रिटर्न नहीं कराना है। हाँ, अगर स्टैटिक वेरिएबल हो तो उसका आप एड्रेस रिटर्न करवा सकते हो, स्टैटिक वेरिएबल्स डिलीट नहीं होते हैं फंक्शन के रिटर्न होने के बाद भी, ठीक है। वो तो मैंने आपको बता ही रखे हैं कि किस किस टाइप से आप स्टैटिक वगैरह, स्टैटिक वेरिएबल्स वगैरह बना सकते हो, सब कुछ मैंने आपको पुराने ट्यूटोरियल्स बता रखा है, ठीक है। तो ये हमारे dangling pointers थे। और एक ब्लॉक का भी, ब्लॉक का भी सेम है। अगर मैं इसको यहाँ पे कट करता हूँ, सॉरी एक मिनट पेस्ट करते हैं, और यहाँ पे मैं इसको कमेंट आउट करता हूँ, एंटर करके इसको पेस्ट कर देता हूँ। ये ब्लॉक मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। तो ये सिंपल सा एक ब्लॉक है और इसके अंदर मैं एक ये जो है इंटीजर बना रहा हूँ, ठीक है। और इस इंटीजर को ना मैं पी टी आर थ्री के अंदर, पी टी आर थ्री के अंदर डाल दूंगा, एड्रेस ऑफ ए, ये मैंने इसके अंदर डाल दिया है, ठीक है। अब एक पी टी आर थ्री बना लेते हैं यहाँ पर, int star P T R three, ये बन चुका है यहाँ पर। और पी टी आर थ्री के अंदर मैंने एड्रेस ऑफ ए डाल दिया। जैसे ही ये ब्लॉक पूरा होगा, ये जो इसके लोकल वेरिएबल्स है डिलीट हो जाएंगे जैसे फंक्शन के होते हैं, ठीक है।
तो ये जो पॉइंटर है ये फिर से dangling पॉइंटर बन जाता है। तो यहाँ पर आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है कि dangling पॉइंटर को नहीं बनने देना है। इन चीज़ों से तो आपको बचना है कि जैसे कि एक ब्लॉक है उसके अंदर आपने पॉइंटर के मतलब को एड्रेस को पॉइंट कर दिया। हाँ, अगर आपको इस ब्लॉक के अंदर करना पड़ रहा है तो करो, लेकिन इस ब्लॉक के ख़त्म होने से पहले ही इस पी टी आर थ्री को नल कर दो, इस पी टी आर थ्री को नल कर दो, तो आपका dangling पॉइंटर जो है वो नहीं बनेगा। ठीक है, इस चीज़ से तो आपको बचना ही है, बचना ही है। ठीक है, बचो। और ये इसका तरीका मैंने आपको बता दिया है कि अगर आप मेमोरी को एलोकेट करते हो तो उसको free करने के बाद आपने अपने पॉइंटर को नल करना पड़ेगा, तभी आप dangling पॉइंटर से बचोगे। Dangling पॉइंटर आपके programme के अंदर बग्स ला सकता है, आपके programme को क्रैश कर सकता है, क्योंकि उसमें गार्बेज वैल्यू हो सकती है। ठीक है, तो गाइज जो ये dangling पॉइंटर थे वो गाइज इतने ही थे। अब बात कर लेते हैं wild pointers के बारे में। अब wild pointers होते क्या हैं ये देख लेते हैं। देखो जितने भी आप पॉइंटर्स बनाते हो ना, जैसे आपने कोई आ, मैं कलर दूसरा लेता हूँ और इसको साइड में लेके चलते हैं एक बार। ठीक है, जैसे आपने कोई इंटीजर बनाया और उसका एक पॉइंटर बनाया पी टी आर और सेमीकोलन लगा दिया, इसकी आपने कोई वैल्यू नहीं दी, इसकी आपने कोई करंटली अभी वैल्यू नहीं दी है, इसको अभी किसी भी चीज़ से पॉइंट नहीं करा है। ठीक है, इसको अभी किसी भी चीज़ से पॉइंट नहीं करा है, तो ये बन गया हमारा wild pointer. वाइल्ड मतलब जंगली पॉइंटर, अभी किसी भी चीज़ से पॉइंट नहीं हुआ है। जैसे ही आप इसको पॉइंट कर दोगे अगर किसी भी चीज़ से, एड्रेस ऑफ ए वगैरह जिसका भी एड्रेस है, या फिर मेमोरी को एलोकेट कर लोगे, तो ये एक पॉइंटर बन जाएगा, तो ये wild पॉइंटर नहीं रहेगा। ठीक है, और अगर आप उसको डी एलोकेट कर दोगे, मतलब कि free कर दोगे उस मेमोरी को, जो भी आपने मेमोरी वगैरह बनाई होगी, ठीक है, जैसे कि अगर आप उसको free कर दोगे तो ये dangling पॉइंटर बन जाएगा। उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर पी टी आर नल करना पड़ेगा। ठीक है, तो wild पॉइंटर भी आपको बना के नहीं छोड़ने। जब भी आप कोई भी पॉइंटर बनाते हो, अगर आप उसकी वैल्यू नहीं देते हो तो उसको ना नल कर दो, तो उसको नल कर दो, एन यू एल एल, तो ये wild पॉइंटर नहीं बनेगा। Wild पॉइंटर्स भी आपके programme के अंदर बग्स लेके आ सकते हैं। क्या लेके आ सकते हैं? बग्स लेके आ सकते हैं, क्रैश कर सकते हैं आपके programme को। तो इन चीज़ों से आपको बचना है। तो ये दो पॉइंटर जो मैंने आपको कराए हैं, ये थोड़े से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे। ये इंपॉर्टेंट इसलिए थे कि अगर आप किसी भी जगह जाते हो, वहाँ पर आपको अगर सी का काम करना पड़ रहा है, तो ये बेसिक नॉलेज आपको होनी चाहिए पॉइंटर्स के बारे में कि आपको dangling पॉइंटर, wild पॉइंटर नहीं बनने देने हैं। पॉइंटर्स को अगर आप खाली कर रहे हो तो उनमें नल जरूर डालना है। पॉइंटर को अगर आप बना रहे हो तो चाहे तो उसमें कोई एड्रेस को डालो या फिर नल जरूर डालो। तो ये मैंने आपको बता दिया है यहाँ पर, और इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तो अगर गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जो भी सी सीखना चाहता हो। ज़्यादा वीडियोस नहीं बाकी है, जो जस्ट चार पाँच छः वीडियो ही आएंगी लगभग, और फिर जो हमारी सी लगभग पूरी हो जाएगी और उसके बाद हम लेके आएंगे प्रोजेक्ट्स आपके लिए। तो गाइज आज की जो वीडियो थी वो इतनी थी, फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए गाइस सब्सक्राइब करो चैनल को, लाइक करो वीडियो को, शेयर करो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ। Bye bye, see you in next video.